नमस्कार दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारी आने वाली नई न्यूज़ वीडियो देख पाए सबसे पहले।
शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो अच्छी सैलरी पाना नहीं चाहता। इस दुनिया में जितने लोग नौकरी कर रहे हैं वे सब उस जगह जाना चाहते हैं जहां उन्हें अच्छा पैकेज मिले। अगर आप भी अच्छे पैकेज की इच्छा रखते हैं और दुनिया में कहीं भी काम करने के लिए तैयार हैं तो आइए हम आपको बताते दुनिया के उन मुल्कों के बारे में जहां काम करने वालों को सबसे अच्छी सैलरी दी जाती है। ये लिस्ट दो हज़ार सोलह के आंकड़ों पर आधारित है। अमेरिका दुनिया में सबसे अधिक सैलरी देने वाले मुल्कों में अमेरिका सबसे ऊपर है। अमेरिका में इकतीस दशमलव छह फीसदी टैक्स देने के बाद एक व्यक्ति को साल में औसतन कम से कम इकतालीस हजार तीन सौ पचपन डॉलर सैलरी मिल जाती है। लक्‍जमबर्ग लिस्ट में दूसरे नंबर पर लक्‍जमबर्ग है। लक्‍जमबर्ग पूरे यूरोप में आर्थिक केंद्र के तौर पर जाना जाता है। लक्‍जमबर्ग को पूरे यूरोप में स्टील उपलब्ध के लिए जाना जाता है। लक्‍जमबर्ग में एक व्यक्ति को अड़तीस हजार नौ सौ इकतीस डॉलर का सालाना भुगतान बतौर सैलरी किया जाता है। यह सैलरी व्यक्ति को तब मिलती है जब उसकी मूल सैलरी से सैंतीस दशमलव सात फीसदी टैक्स काट लिया जाता है। नॉर्वे नॉर्वे को दुनिया के सबसे धनी देशों में एक माना जाता है। इसका मुख्य कारण उसके पास मौजूद नेचुरल रिसोर्सेज है। नॉर्वे में तेल, हाइड्रो पावर, फिशिंग और मिनरल अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। नॉर्वे में लोगों को जो सैलरी मिलती है उसका सैंतीस फीसदी टैक्स काट लिया जाता है। इसके बाद उन्हें सालाना औसतन तैंतीस हजार चार सौ बानवे डॉलर सैलरी मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर अतिरिक्त घंटे काम करने पर अलग से पैसों का भुगतान किया जाता है। स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड को दुनिया के सबसे उम्दा देशों में से एक माना जाता है। यह सरकारी पारदर्शिता, जीवन की गुणवत्ता, आर्थिक और मानव विकास के लिए जाना जाता है। स्विट्जरलैंड में एक व्यक्ति की औसत इनकम सालाना तैंतीस हजार चार सौ इक्यानवे डॉलर है। साथ ही वहां पर सप्ताह में काम करने का समय भी निर्धारित है। वहां काम करने वालों को अधिकतम पैंतीस घंटे ही सप्ताह में काम करना होता है। ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया को दुनिया में ऑयल और मिनरल का सबसे बड़ा निर्यातक देश माना जाता है। ऑस्ट्रेलिया में औसतन एक व्यक्ति को सालाना इकतीस हजार पाँच सौ अठासी डॉलर सैलरी मिलती है। यह सैलरी सत्ताईस दशमलव सात फीसदी टैक्स काटने के बाद दी जाती है। ऑस्ट्रेलिया में हर सप्ताह छत्तीस घंटे काम करना होता है। जर्मनी जर्मनी में औसतन कम वेतन इसलिए भी मिलता है क्योंकि जर्मनी के लोग अपनी सैलरी पर उनचास दशमलव आठ फीसदी टैक्स देते हैं। पूरे यूरोप में जर्मनी सबसे शक्तिशाली देशों में से एक है। जर्मनी में औसतन सैलरी सालाना इकतीस हजार दो सौ बावन डॉलर है। ऑस्ट्रिया किसी देश को अपने लोगों को कितना महत्व देना चाहिए इसका सबसे उदाहरण ऑस्ट्रिया है। ऑस्ट्रिया में उच्च स्तर की इंडस्ट्री काम करती है ऑस्ट्रिया में लोगों को टैक्स काटने के बाद सालाना औसतन इकतीस हजार एक सौ तिहत्तर डॉलर का भुगतान किया जाता है। ऑस्ट्रिया में भी इनकम टैक्स और सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन के लिए उनचास दशमलव चार फीसदी टैक्स देना होता है। कनाडा। सऊदी अरब के बाद दुनिया में अगर सबसे ज्यादा कहीं ऑयल रिजर्व है तो वह कनाडा। कनाडा के पास zinc, uranium, gold, nickel, aluminium का भी सबसे बड़े भंडार है। कनाडा में टैक्स कटने के बाद औसतन सालाना सैलरी उनतीस हजार तीन सौ पैंसठ डॉलर है। यहाँ पर इकतीस फीसदी टैक्स कटता है। कनाडा में एक हफ्ते में छत्तीस घंटे ही काम करना होता है। दोस्तों, आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो में।